Hello everyone, welcome back to my channel colourful threads. Friends, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही सिंपल और बहुत ही unique flower, double colour flower है ये और बहुत ही खूबसूरत भी लगता है देखने पे। इजी पैटर्न है, आप फटाफट से इसे बना सकते हैं और किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे subscribe भी कर लें, आने वाले बेल आइकन पर भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो यहाँ मैंने सबसे पहले ली है 90 चेन्स। आपको टोटल 90 चेन्स बनानी है काउंट करके। इस तरह से एक एक चेन बनाते हुए 90 चेन्स बना के रेडी कर लेंगे।
मैंने
टोटल 90 चेन्स बना के रेडी कर ली। और अब 90 चेन्स के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से 5 चेन्स स्किप करना है। 1 2 3 4 और ये 5, पांच चैन स्किप करके जो पांचवी वाली चैन है इसी में आपको मीन्स आपको 4 चैन स्किप करना है फ्रेंड्स और फिफ्थ वन में वर्क करना है। एक डबल Crochet बना लेंगे इसमें, तीन चैन बनाएंगे और तीन चैन बना के अगेन सेम प्लेस से ही, ये देखिए ये जो सेम प्लेस है यहीं से एक और डबल Crochet बना लेंगे, एक चैन बनाएंगे, फिर से सेम प्लेस से यहाँ से one two three four, four chain को स्किप करेंगे और जो फिफ्थ वन वाली चैन है फिर से देखिएगा एक दो तीन चार, चार चैन स्किप की और पांचवी वाली जो चैन है इसमें Crochet को डालेंगे और फिर से एक डबल Crochet, तीन चैन और एक डबल Crochet बना लेंगे, तीन चैन और सेम स्पेस से ही जिस चैन से आप बना रहे हैं उसी से आपको बनाना है। ये देखिए एक ट्रायंगल टाइप का बनके रेडी हो जाता है ये। फिर से एक चैन बना लीजिए, एक चैन बनाने के बाद अगेन इसके बाद एक दो तीन चार, चार चैन को स्किप कर दीजिए और जो पांचवी चैन है फिर से इसमें सेम प्रोसेस को कंटिन्यू रखिए, वन टू थ्री फोर और फिफ्थ वन वाली में Crochet को डाल के एक डबल Crochet, तीन चैन और एक डबल Crochet बना लेंगे। सेम प्रोसेस को ही रिपीट करेंगे और पूरे वर्क को ओवर करेंगे। पूरी चैन में इसी तरीके का बना लेंगे, चार चैन स्किप करके पांचवी वाली चैन में इस तरीके का ट्रायंगल बनाएंगे जिसमें आपको एक डबल Crochet, तीन चैन और एक डबल Crochet बनानी है। टोटल 18 इस तरीके के पैटर्न आपके बन के रेडी होंगे अगर आपने 90 चेन्स बनाई। ये देखिए इस तरह से पूरा मैंने बना के रेडी कर लिया और टोटल इसमें मेरे पास ये 18 ट्रायंगल बन के रेडी हुए हैं। अब इसके बाद एक चैन बना के वर्क को टर्न कर लेंगे यहीं से और ये जो स्पेस है इसमें एक स्लिप स्टिच बना लेंगे। और अब इसमें यहाँ पे वन टू थ्री तीन चैन बनाएंगे प्लस दो डबल क्रोशिया, एक और ये दो। ये देखिए इस तरह से एक दो और तीन, तीन बना ली मैंने, तीन डबल क्रोशिया हो गई, मीन्स तीन चैन, एक डबल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे बीच में तीन चैन का स्पेस देंगे और जो सेम प्लेस से ही तीन डबल क्रोशिया और बना लेंगे, वन टू थ्री। इस तरह तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन और तीन डबल क्रोशिया हमने एक ट्रायंगल में बनाई। बीच में कोई चैन स्पेस नहीं देना है और उसके बाद हमें यहाँ पे बना लेना है। ये देखिएगा जो तीन चैन का स्पेस यहाँ पे है, जो दूसरा ट्रायंगल है इसमें बना लेंगे वन टू थ्री, तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन का स्पेस देंगे बीच में और तीन चैन का स्पेस देके सेम इसी स्पेस से फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, वन टू थ्री। अगेन जो यहाँ पे दूसरा वाला ट्रायंगल है फिर से इसमें तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन और तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे, टू थ्री, तीन चैन और अगेन इस वाले प्लेस पे तीन डबल क्रोशिया। तो सेम प्रोसेस को इसमें कंटिन्यू करना है। 18 ट्रायंगल्स आपने इसमें बना रखे हैं तो 18 में आपको सेम प्रोसेस को कंटिन्यू रखना है और सब में आपको तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन और तीन डबल क्रोशिया बनाते हुए इस पूरे को हमें ऐसे ही फिल करना है। ये देखिए इस तरह से पूरी रो मेरी कंप्लीट हो चुकी है। और अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने स्पेस बनाई है तीन तीन चैन की, इसमें हमें इलेवन डबल क्रोशिया बनानी है। तो पहले ग्यारह डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ दस और ग्यारहवीं जो डबल क्रोशिया है उसे हमें आधा ही ओवर करना है और इसके बाद हम इसमें लगा देंगे दूसरा कलर। यहाँ मैंने लाइट पिंक कलर लिया है, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग कलर लें, कोई भी कलर आप जो पसंद करना चाहते हैं, जो पसंद है आपको, जो कॉम्बिनेशन आप लगाना चाहते हैं। तो ये देखिए इससे मैंने इसे ओवर किया, इसमें एक गांठ लगा दीजिए ताकि ये खुले ना। ये देखिए यहाँ मैंने इसमें गांठ भी लगा दी और अब हमें वर्क करना है पिंक कलर से। यहाँ पे मैं पिंक कलर से वर्क करूंगी, बट उससे पहले देखिए कि जो हमारा पहला वाला थ्रेड है, जो फर्स्ट थ्रेड है, उसे इस तरह से पकड़ना है। ये देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और जो दो पैटर्न, एक पैटर्न ये है, एक पैटर्न ये है, तो तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन और तीन डबल क्रोशिया एक पैटर्न है, फिर दूसरा पैटर्न फिर से है, तीन डबल क्रोशिया, तीन चैन और तीन डबल क्रोशिया। दो पैटर्न के बीच में एक हल्का सा स्पेस है, ये देखिएगा, इस स्पेस से क्रोशिया को डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया बनाते हुए अपने ये जो इलेवन डबल क्रोशिया हमने बनाई है इसे ऐड कर लेंगे। धागे को टाइट कर लेंगे और ये जो पहला थ्रेड है इसे पकड़े ही रहेंगे, ये साथ में ही चलेगा। तो ये देखिए इसे ऐसे पकड़ा और अब यहीं से ये जो नेक्स्ट तीन चैन का स्पेस है इसमें ग्यारह डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक ये वाला थ्रेड ऐसे ही पकड़े रहिए ताकि ये इसके अंदर ही दब जाए। दो, तीन, चार, नौ, दस, ये हो गया दस। और अब ग्यारहवीं वाली जो है वो हमें फिर से आधी ही ओवर करनी है। इलेवेंथ जो आखिरी वाली है वो आप आधी ओवर करें ताकि दूसरे वर्क को हम इसमें ऐड कर सकें। अगेन ये वाली जो थ्रेड है इसे छोड़ देंगे और जो पहली वाली थ्रेड थी उसे यूज करेंगे। जो फर्स्ट ऊन है उसे यूज करेंगे और देखिएगा इसे जो इलेवन डबल क्रोशिया है इससे ओवर करेंगे। फिर से जो छोड़ी वाली ऊन है जो हमने छोड़ी है उसको इस तरह से पकड़ेंगे और जो दो पैटर्न के बीच का जो स्पेस है उसमें एक सिंगल क्रोशिया बना के ऐड कर लेंगे। ये देखिए, और अगेन अब यहीं से जो नेक्स्ट तीन चैन का स्पेस है इसमें वर्क करेंगे, मीन्स ग्यारह डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये वाली थ्रेड को इस तरह से पकड़ना है आपको और इसे अंदर दबाते हुए इसी में ग्यारह डबल क्रोशिया बना के रेडी कर लेनी है। One, two, three, four, नाइन, टेन और अगेन इलेवन जो बनाएँगे उसे आधा ओवर करेंगे, फिर से इस थ्रेड को छोड़ देंगे और दूसरी वाली थ्रेड को यूज़ करके इसे ओवर करेंगे। अगेन इसे सिंपल इसी तरीके से पकड़ेंगे और बीच में सिंगल Crochet से ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद इस वाली थ्रेड को पकड़ेंगे और इसमें ग्यारह डबल Crochet बना लेंगे। तो इसी तरह से आपको करना है, पूरे एटीन टाइम्स आपको ऐसे ही करना है। एक बार आपको दूसरे कलर से और दूसरी बार दूसरे ऑल्टरनेटिव बनाना है इसे। हर बार आपको ग्यारह डबल Crochet बनाने के लिए दूसरे कलर को यूज़ करना होगा और इस तरीके का कुछ पैटर्न बन के इसमें रेडी होगा। तो ये देखिए, पहले हम ऐसा पूरा बना के रेडी कर लेंगे। एक बार मैंने डार्क लिया है, फिर लाइट लिया है, फिर डार्क, फिर लाइट, तो इसी तरीके से कंटिन्यू करेंगे और पूरा इसे ओवर करेंगे।
तो ये देखिए
इस तरह से मैंने इसमें सारी पेटल्स बना के रेडी कर ली हैं। जितनी भी एटीन पेटल्स थी मैंने एक एक करके वैसे ही बनाई है। एक बार डार्क कलर यूज़ किया है और एक बार लाइट कलर यूज़ करके ये सारी पेटल्स मैंने बना के रेडी कर ली हैं। और अब इसमें हमें क्या करना है, इसे यहीं पे इसे हमें ऐड कर देना है। तो ये देखिए जो लास्ट वाला है इसमें इसे ऐड करके एक चैन बना लेंगे और चैन बना के धागे को यहीं से कट कर लेंगे। दोनों धागे को कट किया मैंने इसमें और इसमें अब गांठ लगा दीजिए। और गांठ लगाने के बाद सुई में धागे को डाल लेना है अपने flower को सिलने के लिए। तो ये देखिए इस तरह का पैटर्न इसमें बन के रेडी हुआ। अब बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा पैटर्न बन के लगता है ये। ये देखिए कुछ इस तरह का बन के रेडी हुआ ये। और सारा जितने भी पेटल्स हैं सब में मैंने अल्टरनेटिव ही यूज़ किया है, सब में एक के बाद एक यूज़ किया है, तो वैसे ही बनाना है आपको भी। और अब इसके बाद इसे सिलना स्टार्ट। यहाँ पे मैंने इसमें सुई में धागा डाल लिया है और मैंने डार्क वाला धागा इसमें लगाया है क्योंकि डार्क वाले धागे से ही मैंने इसका नीचे का बनाया था। तो ये देखिएगा, ये है हमारे वर्क का फ्रंट साइड और ये है बैक साइड। बैक साइड से ही आपको इसको स्टार्ट करना है फोल्ड करना। तो इस तरह से इसे फोल्ड कर लेते हैं पहले। इजी है फोल्ड करना, आराम से नीचे वाला हिस्सा पकड़िए और एक एक करके इसे ऐसे फोल्ड करते जाइए। ये देखिए बीच में मैंने इस तरह से थंब लगाया और प्रॉपरली इसे ऐसे फोल्ड करते जाइए। और जैसे जैसे आप फोल्ड करेंगे वैसे वैसे देखेंगे आप ये बहुत ही खूबसूरत बनके रेडी होता है। जितना सुंदर आप इसमें कलर कॉम्बिनेशन लगाएँगे उतना ही आपका ये प्रोजेक्ट बनके अच्छा रेडी होगा। तो इस तरह से ये देखिए कितना सुंदर लुक दे रहा है ना ये। और अब इसे पीछे की तरफ टर्न कर लेते हैं और पीछे से ही इसे सिलना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जहाँ पे आपका फोल्ड एंड हुआ है वहाँ से इसे सिलेंगे। ये वाला जो पूरा हिस्सा है, इसे सबसे पहले सिल के रेडी कर लेते हैं ताकि ये बिल्कुल इसी में सेट हो जाए और पता ना चले कि वह कहाँ से स्टार्ट हुआ है और कहाँ पे एंड हुआ है। ये देखिए, इसके बाद थोड़ा सा नीचे आ जाइए और बीच वाला जो भी आपका फोल्डिंग पार्ट दिख रहा है आपको, इसे बाकी के आपने जितने भी फ्रेंड्स flower बनाए होंगे अभी तक की, ये उनमें से थोड़ा सा अलग flower है। ये डबल कलर का है, आप चाहें तो इसमें तीन कलर भी यूज़ कर सकते हैं। और डबल कलर के flower, rose flower देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं और आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसे लगाएँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। किसी भी तरीके का आप तोरण बना रहे हैं या फिर आप थाल पोज बनाया है आपने, सिंपल से सिंपल थाल पोज बना लीजिए और उसके ऊपर इस तरह के flower बना के लगा दीजिए कलरफुल, बहुत ही खूबसूरत बन के रेडी होता है, बिल्कुल अलग पैटर्न का बनता है, बहुत प्यारा भी लगता है देखने में, बहुत अट्रैक्टिव लगता है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। या तो आपने कोई ड्रेस बनाई है बेबी की, उसमें अगर आप कुछ डेकोरेटिव आइटम लगाना चाहते हैं तो इस तरह के flower को बना के लगा सकते हैं। अगर आपको मैचिंग के हेयर बैंड्स वगैरह बनाने हैं, बैंड है आपके पास बट वो मैचिंग का नहीं है, आपके पास वूल पड़ी है उस कलर की, तो आप इस तरीके का flower बना के हेयर बैंड में लगा सकते हैं और किसी भी पार्टी में बहुत ही अच्छा लुक देगा। बहुत खूबसूरत और बहुत ही प्यारा पैटर्न है। आप कई तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। कई तरीके मैंने बताए हैं कि आप कैसे कैसे इसे यूज़ कर सकते हैं। मंदिर वगैरह सजाना चाहते हैं आप नवरात्र वगैरह में, तो भी आप इस तरीके के flower बना के अपने मंदिर को भी डेकोरेट कर सकते हैं। भगवान की माला बना सकते हैं। माला बहुत ही छोटे छोटे फूलों से बना के बीच में इस तरह के फूलों को बना के लगाइए, बहुत खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से मेरा पूरा सिल कर रेडी है और कहीं से भी अब हिलने का नाम नहीं लेगा ये। ये देखिए पूरा वर्क प्रॉपरली सिल गया है और बहुत ही खूबसूरती से सिला है, बहुत ही बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है कहाँ से मैंने इसे सिला हुआ है। अब यहाँ पे मैं इसमें एक गांठ लगा दूंगी और अपने धागे को कट कर लूंगी। उम्मीद है आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा होगा। बहुत ही इजी वे में मैंने इसे समझाया है तो आपको डेफिनेटली समझ में आया होगा ये ठीक से। इस तरह से देखिए ये पैटर्न बन के रेडी है, पूरा का पूरा flower बन के रेडी और कितना खूबसूरत लग रहा है। इसी के साथ मैं इसके कुछ और कॉम्बिनेशन भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक मैंने ये फिरोजी और वाइट कलर में बनाया है, दोनों ही कलर कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। साथ ही मैंने एक और बनाया है, अभी वो अधूरा है पर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने येलो और ऑरेंज कलर के कॉम्बिनेशन में बनाया है। इसे भी फोल्ड करके मैं दिखाती हूँ। इसका भी लुक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आता है जब ये बन के रेडी होगा। तो कॉम्बिनेशन भी मैंने आपको यहाँ दो तीन दिखा दिए हैं। आप चाहें तो इसे पिंक और डार्क पिंक में भी बना सकते हैं, येलो एंड रेड में बनाइए, वाइट एंड रेड में बनाइए, कोई भी कॉम्बिनेशन बनाइए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारा बन के ये flower रेडी होगा।
तो ये देखिए, ये भी कलर कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है ना। इसे मैं अभी सिल लूँगी तो ये भी रेडी हो जाएगा और किसी ना किसी प्रोजेक्ट में मैं आपको इस flower को बना के ज़रूर दिखाऊंगी। तो इस तरह से आप भी इस तरह के flower को बना के बहुत सारे प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको मेरा ये पैटर्न अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा, share करिएगा। मिलूंगी कुछ नए आइडियाज़ के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.